हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the investoshala पे। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग और कैसा रहा आज आपका दिन? जैसा ही हमने बात की थी ब्लैक फ्राइडे के बारे में, तो आज हो गया ना ब्लैक फ्राइडे। तो आज दोस्तों हम बात करेंगे Gap Theory के तीसरे गैप के बारे में, थर्ड गैप के बारे में। तो जो भी इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, जाके ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे अच्छी अच्छी कॉल्स आती है। तो बिना टाइम गंवाए शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों Gap Theory के अंदर हम आगे चलते हुए आज हम तीसरे गैप के बारे में बात करेंगे। तो पहले हम इस गैप को समझ लेते हैं कि ये कब बनता है और इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या है बनने की, ठीक है, क्या-क्या ज़रूरत है और कहाँ पे हम इसका पता लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देखो ये रन अवे गैप का जो नाम है, इसके नाम से आप समझ सकते हो रन अवे मतलब भागो दूर, गैप तो मतलब ये है छलांग लगा लगा के जाता है, ठीक है, समझ रहे हो। तो मतलब जो ट्रेंड होता है ना उसको एक्सटेंड करने के लिए रन अवे गैप बनाया जाता है, मतलब ट्रेंड को बढ़ाने के लिए, जैसे कोई डाउन ट्रेंड चल रहा हो या अप ट्रेंड चल रहा हो उसको और बढ़ाने के लिए ये रन अवे गैप बनते हैं मार्केट में। इंडेक्स के अंदर और स्टॉक्स के अंदर ये अलग-अलग टाइप के होते हैं। इंडेक्स के अंदर दोस्तों जैसे निफ्टी है, ये कोई ट्रेंड चल रहा है, ठीक है, चल रहा है कोई ट्रेंड, अप ट्रेंड है ये, ठीक है। तो इस अप ट्रेंड में क्या होता है, अप ट्रेंड के अंदर क्या होता है, जब भी ये ट्रेंड को और तेजी से ऊपर लेके जाते हैं, कभी आपने देखा हो gap up होता है, हम होते हैं ना, जैसे मान लो एक क्लोजिंग मार्केट ने यहाँ पे दी, मार्केट ने एक क्लोजिंग यहाँ पे दी, ठीक है, और दूसरी के दूसरे दिन की क्लोजिंग यहाँ पे, तीसरे दिन की ओपनिंग यहाँ कर देता है, ठीक है, चौथे दिन की ओपनिंग यहाँ कर देता है, अभी देखा हो आपने पीछे, पांचवें दिन की ओपनिंग यहाँ कर देता है, gap up गैप। तो ट्रेंड कहाँ से चला था? ट्रेंड चला था यहाँ से, दो दिन तो वो रियल चला, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, gap gap up gap up. इसको बोलते हैं रन अवे गैप, जो ट्रेंड को बढ़ा दे चलते चलते, gap up gap up, ठीक है। और ये कब होता है, जब पीछे का कोई ट्रेंड जब ब्रेक अवे गैप से ब्रेक होता है। वो वीडियो देख लेना पहले के दो, ब्रेक अवे गैप वाला और कॉमन गैप वाला। जब कोई ट्रेंड, मान लो ये डाउन ट्रेंड चलता हुआ आ रहा है, ये ब्रेक अवे गैप से ब्रेक हो गया, ठीक है, उसके बाद नए ट्रेंड की शुरुआत हो गई। तो उस ट्रेंड में क्या होता है, जब नया ट्रेंड स्टार्ट होता है, उस ट्रेंड के अंदर ये उस ट्रेंड के अंदर ये गैप बनाता हुआ जाता है, गैप बनाता हुआ जाता है, ठीक है। ऐसे ही डाउन ट्रेंड में होता है, जब भी कोई नीचे आता है, निफ्टी हो चाहे स्टॉक्स हो, तो वो पहले तो नीचे आएगा, फिर अचानक से दूसरे दिन गैप डाउन होता है ना, उस ट्रेंड को बढ़ाने के लिए होता है। इसको बोलते हैं रनअवे गैप। वो ट्रेंड को बढ़ाते हैं। क्यों बढ़ाते हैं बीच में रनअवे गैप? ताकि आप एंट्री ना कर सको और जिसने पोजीशन बना रखी है इस लेवल से अप ट्रेंड के लिए तो वो पूरा खा सके, और इस लेवल से डाउन डाउन ट्रेंड के लिए जिसने पोजीशन बना रखी है वो पूरे पॉइंट खा सके। इसलिए ये रनअवे गैप बनाया जाता है। तो इतना समझ में आ गया रनअवे गैप कहाँ बनता है? जब कोई ट्रेंड चलता है तब उसके बीच में बनता है, ठीक है। तो अब हम चार्ट पे इसको देख लेते हैं। ये रहा निफ्टी का चार्ट। पहले तो आज की कैंडल की बात कर ले। मैं कह रहा था ना आपको दो दिन से, मुझे एक कैंडल दिख रही है यहाँ पे रेड वाली, फीलिंग आ रही थी यहाँ पे, इसको बोलते हैं इमोशन। इमोशन तो यहाँ से चला था मार्केट का, लेकिन लोग कंट्रोल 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 कंट्रोल, लेकिन लोगों को इमोशन कहाँ पे टूट गए? यहाँ पे। तो इमोशन कंट्रोल नहीं करना चाहिए, इमोशन के साथ बहना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों अब इसके अंदर हम देखते हैं कहाँ कहाँ पे ये रनअवे गैप बने। ये देखो एक ट्रेंड था, डाउन ट्रेंड था, डाउन ट्रेंड। इस डाउन ट्रेंड का यहाँ पे बड़ी वाली जो ट्रेंड लाइन है इसका यहाँ पे gap up से ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद रिटेस्ट हुआ, उसके बाद यहाँ पे जो स्मॉल ट्रेंड लाइन है ये ब्रेक अवे गैप से ब्रेक। बड़ा वाला ट्रेंड तो ब्रेक हो ही चुका था ना इस वाले गैप से, रिटेस्ट करने नीचे आया। अब यहाँ से जो ये ट्रेंड चला, जहां से हमारी बाइंग भी थी, यहाँ से जो ये ट्रेंड चला, अब इसको ध्यान से देखना, ये गैप, ठीक है, यहाँ से चला। अब इसने चलते चलते इस ये जो ट्रेंड था इसको एक्सेलरेट देने के लिए यहाँ पे gap up, फिर दूसरे दिन यहाँ पे gap up, तीसरे दिन यहाँ पे gap up, ठीक है। तो ऐसे ही gap up करते चलते हैं, ठीक है। और ये देखो gap up यहाँ पे भी, तो इससे क्या है, जो ट्रेंड है ना वो आगे की तरफ खिंचता चला जाता है, ठीक है। आ गया समझ में? सिंपल सा है। ऐसे अप ट्रेंड में। और इन रनअवे गैप की खासियत क्या होती है, ये अपने लो के नीचे क्लोजिंग नहीं देते। समझ में आ गया? जो पहली कैंडल ये बनाते हैं ना gap up से ट्रेंड के अंदर, उस लो के नीचे ये क्लोज नहीं करेगा। ये देखो gap up दिया, एक कैंडल बनाई बस डेली की, ठीक है, उसके लो के नीचे ये नहीं क्लोज करेंगे। ये देखो gap up दिया, लो के नीचे क्लोजिंग नहीं है, क्लोजिंग हाई पर ही है, ऊपर ही है, ठीक है। तो ऐसे चलते ही ये, ठीक है, समझ में आ गया। अब स्टॉक्स के अंदर क्या होता है, ये तो इंडेक्स में, इंडेक्स में मान लो वन परसेंट या टू परसेंट के रनअवे गैप बनते हैं, वन परसेंट या डेढ़ परसेंट के, ठीक है, जिनको हम बोलते हैं रनअवे गैप। ऐसा ही डाउन साइड के अंदर होता है, ठीक, ऐसा ही यहाँ पे आप देख सकते हो डाउन साइड के अंदर होता है। ये एक ट्रेंड चल रहा था ऊपर से, ठीक है, यहाँ पे गैप डाउन, यहाँ पे गैप डाउन, फिर यहाँ पे गैप डाउन, फिर यहाँ पे गैप डाउन, तो ये ट्रेंड को बढ़ा रहा है। फिर यहाँ पे थोड़ी देर कंसोलिडेशन, फिर गैप डाउन, फिर कंसोलिडेशन, फिर ऊपर आ गया रिट्रेसमेंट के लिए, फिर गैप डाउन। तो ये पूरा एक ट्रेंड चल रहा था, ठीक है। तो आप देख सकते हो कैसे ट्रेंड को बढ़ाया जाता है। तो हम जब भी कोई ट्रेंड के अंदर चलते हैं, उसके अंदर जब रनअवे गैप या ऊपर की तरफ होता है या नीचे की तरफ, तो उनकी खासियत है कि वो अपना लो और हाई ब्रेक नहीं करते नीचे की तरफ, मतलब क्लोज नहीं करते उस दिन। और नेक्स्ट डे अगर उसके हाई को या लो को ब्रेक करते हैं अगले दिन, तो फिर वो उसी डायरेक्शन में काम करते हैं, ठीक है। और हम बात कर ले स्टॉक्स की, तो स्टॉक्स में अभी मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ। टाटा केमिकल स्टॉक्स के अंदर जो gap up, runaway gap बनता है ना ट्रेंड के अंदर, वो कम से कम ये देखो, जैसे टाटा केमिकल की ये करेक्शन चल रही थी, करेक्शन चल रही थी, मतलब एक ट्रेंड ही था ये, ये कंसोलिडेशन जोन कर रहा था। अगर मैं इसको बड़े लेवल पे देखूं तो ये देखो एक ट्रेंड ही चल रहा है, उसके बाद कंसोलिडेशन ही यही है, लेकिन कंसोलिडेशन बड़ा है। अब इसने यहाँ पे क्या दिया, यहाँ से ट्रेंड स्टार्ट किया, गैप अप दिया। स्टॉक्स के अंदर हमेशा ध्यान रखना कि जो स्टॉक्स के अंदर ये गैप अप होता है ना ट्रेंड के अंदर, अगर वो पाँच परसेंट से ज्यादा है, अगर वो पाँच परसेंट से ज्यादा है गैप, पाँच परसेंट का गैप अप हो रहा है वो, तो वो बहुत दिनों बाद फील होगा, तुरंत फील नहीं होगा वो। आप सोचो शॉर्ट कर दो उसको ना, वो रन अवे गैप है, ट्रेंड को बढ़ाएगा, ट्रेंड को ऊपर की तरफ बढ़ाएगा वो। तो ये जो गैप हुआ है ना, ये नॉर्मलाइजेशन गैप नहीं होता, ये पाँच परसेंट का गैप होता है स्टॉक्स के अंदर, ठीक है। पाँच परसेंट या उससे ज्यादा के जो गैप अप करते हैं वो जल्दी से फील नहीं करने आते। ये देखो ना यहाँ पे ये ट्रेंड था, यहाँ पे गैप डाउन दिया, कितने दिन कितने दिन नीचे रहा, डेली चार्ट ही है, उसके बाद फील किया, किया ना आपके सामने। तो ऐसे चलता है ये, ठीक है। ट्रेंड के अंदर कोई गैप अप होता है स्टॉक्स के अंदर, तो इसके अंदर कुछ ही नहीं है, रनअवे गैप एक ट्रेंड के अंदर बनता है, चाहे वो अप ट्रेंड हो चाहे वो डाउन ट्रेंड हो। और स्टॉक्स के अंदर ध्यान रखना, स्पेशली पाँच परसेंट से ऊपर गैप अप हो रहा है तो वो जल्दी से फील नहीं करेगा उस गैप को। तो हमारे को उसी डायरेक्शन मिल जाती है कि अगर इसने पाँच परसेंट का गैप अप किया तो वो यहाँ पे थोड़े दिन काम करेगा, फिर उसके बाद अपनी डायरेक्शन चालू कर देगा ऊपर की तरफ, ठीक है। हम इस गैप को लिए बैठे रहते कि हम इसको फी, फील करेगा, शॉर्ट कर दो शॉर्ट कर दो, वो करता नहीं है, वो यहीं पे यहीं पे रखता है, आपका ऑप्शन खत्म हो जाता है पूरा।
ठीक, इतना समझ में आ गया। ये रनअवे गैप है। जैसे देखो ये यहाँ पे ट्रेंड चल रहा था, यहाँ पे कंसोलिडेशन हुई, उसके बाद फिर इसने एक गैप अप दिया। कितना परसेंट था, सात सौ पिचहत्तर से आठ सौ आठ, कम से कम कितना हो गया, पाँच परसेंट के ऊपर दे दिया। कब फील किया इसने, कब किया था, नौ छह अगस्त को किया था और सितंबर में फील किया, मतलब दो महीने बाद, इक्कीस सितंबर, दो महीने बाद फील करने आया ये, जो भी पूरा नहीं किया, बस नीचे जाके ऊपर आ गया। ठीक है, तो ये देखो ये चल रहा था इधर gap up, runaway gap चलते चलते गैप अप हो जाते हैं। तो ऐसे ही ये जो ट्रेंड चलते हैं उन ट्रेंड को बढ़ाने के लिए रनअवे गैप बनाए जाते हैं। निफ्टी के अंदर आप देख ही चुके हो, बैंक निफ्टी के अंदर देख लो। तो कभी भी ऐसा मिले तो पहले, इसीलिए तो कहता ना एक रात पहले स्टडी करो मार्केट की, किस लिए करो, ताकि आपको पता चले कि चल क्या रहा है। ये देखो बैंक निफ्टी चल रही थी, यहाँ से गैप अप किया, रिटेस्ट किया, उसके बाद चली गैप अप, फील नहीं हुआ, काम हुआ ऊपर की तरफ गैप अप। ये रनअवे गैप है, बीच में ट्रेंड चल रहा है ना पूरा, ये देखो रनअवे गैप है पूरा, उसके बाद ऊपर, फिर यहाँ पे गैप अप, आज मस्त वाली कैंडल बना दी इसने, जो हम देख रहे थे इसी एरिया से। इसलिए बोलता हूँ दोस्तों वीडियो देख लिया करो। प्रॉफिट आज काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना लोगों का। तो दोस्तों ये रनअवे गैप है, सिंपल सा है, ज़्यादा कुछ नहीं है, बस ये है कि ज़्यादा दिमाग निकल लगाना नहीं है, मार्केट को सिंपल समझना है आपको कि मार्केट कर क्या रहा है। ठीक है, और इमोशन वाले पे मैं वीडियो बनाऊंगा कि इमोशन कंट्रोल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आप उस चीज़ को खुद फील करके देखोगे तो आप बोलोगे यार वास्तव में ऐसा ही हो रहा है, हमको तो गलत बता रहे हैं सब लोग कि इमोशन कंट्रोल करो, कंट्रोल करो। क्योंकि आप अपन इमोशन, आप एक, एक, एक आज आपको क्वेश्चन देके जाता हूं मैं वीडियो के एंड में कि इमोशन कंट्रोल करो, किससे करोगे? स्क्रू ड्राइवर से, प्लास पेचकस से करोगे? नहीं ना। इमोशन कंट्रोल करने के लिए भी तो आपको अंदर से इमोशन चाहिए। इमोशन कंट्रोल किससे होगा, कैसे होता है? इमोशन कंट्रोल को करने के लिए भी तो आपको एक कंट्रोल चाहिए, तो वो जो कंट्रोल आपके अंदर आएगा ना, वो भी एक प्रकार का इमोशन ही है। तो आप इमोशन को कंट्रोल नहीं कर सकते, पानी का बहना नहीं रोक सकते आप, आग का जलना नहीं रोक सकते आप, हवा का बहना नहीं रोक सकते, नहीं रोक सकते ना। तो इसलिए चीजें सिंपल रखो। और ये रनअवे गैप है, और जिन्होंने हमारे दो गैप के वीडियो नहीं देखे वो देख ले। रनअवे गैप बनता है ब्रेक अवे गैप के बाद, जब किसी ट्रेंड की शुरुआत होती है। ओके दोस्तों, आज वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं संडे निफ्टी मार्केट की कमेंट्री के बारे में, आगे हम कहाँ तक जा सकते हैं, कैसी चाल कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर जरूर करें। धन्यवाद।